Hello students, I am Mili Yadav and welcome to my YouTube channel knowledge etude maths. हम सॉल्व करने जा रहे हैं class tenth R S Aggarwal new edition chapter one exercise one B से क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन में कह रहा है an electronic device make a beep after every ten seconds. कोई एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है वो हर एक दस सेकेंड में क्या कर रही है, बीप कर रही है, यानी सीटी बजा रही है। Another device make a beep after every sixty two second. और एक कोई दूसरे डिवाइस है जो हर एक सिक्सटी टू सेकेंड के बाद बीपिंग कर रही है। They beep together at ten A M. यहाँ पर ये दोनों जो डिवाइस थी, जैसे कि जो दस सेकेंड पे बीप कर रही है और सिक्सटी टू सेकेंड पे बीप कर रही है, वो दस बजे सुबह एक साथ बीप की थी। तो at what time they time will they beep together at the earlier. और इस तरह से हमें वो बताना है कि ये जो आपके दोनों डिवाइसेस हैं ये टेन ए एम के बाद फिर से अब अर्लियर कब वो जल्दी से जल्दी अब फिर से एक साथ बीप करेंगी, हमें वो टाइम बताना है। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपके पास दो ऐसे डिवाइसेस हैं, जैसे मान लीजिए दो डिवाइस हैं और जो आपके हर एक डिवाइस जो है वो दो दो सेकंड्स पे बीप कर रहा है और एक है आपके जो फोर फोर सेकंड्स पे बीप कर रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, अब जैसे बीपिंग का यहाँ पे साउंड है, तो जैसे मान लीजिए फाइव और ये आपके हर एक दो सेकंड पे बीप कर रहा है तो आपका हो जाएगा सेवन, फिर आपका बीप करेगा नाइन पे, फिर आपका बीप करेगा इलेवन पे, फिर आपका बीप करेगा थर्टीन पे, फिर आपका बीप करेगा फिफ्टीन पे। और आपका जैसा कि ये फोर फोर सेकेंड्स पे कर रहा है तो आपका ये हो जाएगा फाइव, फिर आपका ये बीप करेगा फोर सेकेंड्स पे कर रहा है तो आपका हो जाएगा नाइन, फिर फोर सेकेंड ऐड करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा थर्टीन, फिर फोर सेकेंड ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्सटीन, फिर फोर सेकेंड ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी। और ऐसे ही आपका ये जो फिफ्टीन है फिर ये अगले दो सेकेंड पे बचेगा तो सेवनटीन हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि जैसे स्टार्टिंग में वो लोगों ने सात बीप किया था, ठीक है। देखिए यहाँ पे टाइमिंग उनकी सेम है। अब अगला यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर इनकी बीपिंग देख रहे हैं साथ में आ रही है, इनकी बीपिंग भी देख रहे हैं साथ में आ रही है। फिर ऐसे ही आप आगे भी सॉल्व करेंगे तो आप इससे कंफ्यूज मत होइएगा कि ये अलग-अलग बीप्स कर रहे हैं। यहाँ पर हम इनको ये देखना चाहते हैं कि ये लोग एक साथ एक ही जैसे कब बीप करेंगे। तो हमें यहाँ पर क्या निकालना पड़ेगा, तो इसके लिए अगर ये हमें पता करना है कि कितने सेकेंड्स पे ये आपका टेन सेकेंड्स पे कर रहा है या आपका सिक्सटी टू सेकेंड पे कर रहा है, लेकिन जब वो एक साथ बीप कर रहे हैं तो वो भी एक एग्जैक्टली कोई समय रहा होगा। तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, अगर हम टू और फोर का यहाँ पर निकाल दें एलसीएम, तो टू और फोर का एलसीएम कितना आता है आपका, फोर ही आता है है ना? क्योंकि आपका फोर ये मैक्सिमम इस पे आएगा तो ये फोर ही आता है। तो यानी आप देख रहे हैं कि हर एक फोर सेकेंड्स पे ये लोग एक जैसे बीप कर रहे हैं। जैसे इस पे आपका, जैसे कि ये तो टू टू का डिफरेंस है तो इसमें टू डिफरेंस, फिर इसमें टू डिफरेंस, यानी कि प्लस फोर, ठीक है? और ये आपका जैसा कि डायरेक्टली प्लस फोर के डिफरेंस पे बज ही रहा है तो इसने ये प्लस फोर, फिर अगले वाले में प्लस टू कर रहे हैं, फिर प्लस टू कर रहे हैं, देन देख रहे हैं यहाँ थर्टीन आ रहा है, इधर भी थर्टीन आ रहा है, यानी चार चार के डिफरेंस में ये एक साथ बज रहे हैं। यानी हमने इन दोनों नंबर्स का क्या निकाला है, एलसीएम निकाला है। तो वही हमें यहाँ भी करना है और हमें इनका एलसीएम निकालना है। सॉरी, यहाँ क्वेश्चन में आपका सिक्सटी सेकेंड होगा, टेन सेकेंड्स की जगह सिक्सटी होगा। तो हम अब सिक्सटी सेकेंड्स और सिक्सटी टू सेकेंड्स का क्या निकालेंगे, एलसीएम निकालेंगे। तो क्योंकि देख रहे हैं आप यहाँ पर वो बीपिंग जो होती है वो पता करने के लिए हमें इनका, हमें ड्यूरेशन पता करना पड़ेगा कि इतने ड्यूरेशन पर वो फिर से बीप कर रहे हैं, ये फोर फोर सेकेंड्स की ड्यूरेशन पे फिर से बीप कर रहे हैं। तो यहाँ पर भी हमें यही करना होगा। तो सबसे पहले लिखेंगे यहाँ पर one device beep after 60 second and second device beep after 62 seconds। तो हमारा ये दोनों आया। तो अब ये लोग बीप कब किए थे साथ, दे बीप्ड टुगेदर, कब बीप किए थे साथ साथ? तो ये 10 बजे बीप किए थे, यानी कि 10 ए एम पर, सुबह सुबह 10 ए एम पर। अब अगला ये कब करेंगे, तो हमें पहले इनका एलसीएम निकालना होगा। तो हम यहाँ निकालेंगे LCM of 60 and 62, इनका एलसीएम फाइंड करते हैं। तो 60 का फैक्टर करते हैं, तो 60 का फैक्टर कितना आता है, टू इंटू थर्टी आता है। Two into thirty means two into thirty का फैक्टर करेंगे तो two into three into five हो जाएगा, क्योंकि फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, थर्टी टू ज़ा सिक्सटी। और सिक्सटी टू का फैक्टर करेंगे तो ये हो जाएगा आपका टू इंटू थर्टी वन, क्योंकि थर्टी वन टू ज़ा सिक्सटी टू होता है। तो इसका हम एलसीएम निकालते हैं। जब एलसीएम निकालेंगे तो ये हो जाएगा हमारा two into two into three है तो थ्री भी, फाइव है तो फाइव को भी इंक्लूड करेंगे और थर्टी वन को भी इंक्लूड करेंगे। टू टू ज़ा फोर, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन इंटू थर्टी वन, फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी इंटू थर्टी वन, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, तो one one eight six zero seconds, क्योंकि ये भी सेकेंड्स में दी तो इसकी भी यूनिट क्या हो जाएगी, सेकेंड हो जाएगी। मीन्स इन ये जो आपके डिवाइस है वो 1860 सेकेंड के बाद फिर से एक साथ बीप करेगा। तो अब आप इसको टाइमिंग में कैसे कन्वर्ट करेंगे, अगर सेकेंड्स में बोलेगा तो यहाँ पर हम कहेंगे इसका टाइमिंग निकालना पड़ेगा, तो इस सेकेंड को हम पहले मिनट में कन्वर्ट कर देते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि एक मिनट में आपका कितना होता है, सिक्सटी सेकेंड होता है। मीन्स आपका सिक्सटी सेकेंड जो है वो एक मिनट के इक्वल होता है। तो एक सेकेंड को अगर आप निकालेंगे तो वन अपॉइंट सिक्सटी मिनट के इक्वल होता है। तो ऐसे आप वन एट सिक्सटी मिनट सेकेंड्स को निकालेंगे तो वन एट सिक्सटी Into one by sixty minute हो जाएगा। यानी इस डिवाइस का आपको टाइमिंग निकालने के लिए इसको सिक्सटी से डिवाइड करना पड़ेगा। तो हम यहाँ निकालेंगे, इसको मैं इधर सॉल्व करती हूँ। Therefore one eight six zero divide by sixty. अब सिक्सटी से डिवाइड करते हैं यहाँ पे, देखिए वन एट सिक्स ज़ीरो, तो इसे हम सॉल्व करेंगे थ्री टाइम्स पर ले जाते हैं, तो ये हो जाएगा ज़ीरो और सिक्स थ्री ज़ा एटीन, माइनस करेंगे ज़ीरो ज़ीरो और ये हो गया सिक्सटी, तो सिक्सटी वन ज़ा सिक्सटी यानी ज़ीरो आ रहा है, तो थर्टी वन टाइम्स जाएगा, मीन्स थर्टी वन मिनट आएगा। तो इतने मिनट पर वो फिर से एक साथ बीप करेंगे। तो इस स्टेटमेंट को हम लिख लेते हैं। सो फर्स्टली दे बीप, कितने बजे बीप किए थे पहली बार? दस बजे। Beep at ten A M, ten A M पे बीप किए थे, ठीक है। यहाँ पे पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो लगा सकते हैं, A M, ten A M पे बीप किए थे। एंड आफ्टर कब करेंगे? And after they beep together is equal to ten minute पे किए हैं, थर्ट दस बजे किए थे तो दस बज के इकतीस मिनट पे करेंगे, ten thirty one A M पे वो फिर से एक साथ बीप करेंगे, तो ten thirty one A M हो जाएगा एग्जैक्टली वही टाइम जो क्वेश्चन में हमसे पूछा है। तो इस तरह से हमने यहाँ पर देखा कि इस क्वेश्चन में हमें क्या करना होता है कि जिस टाइप से अगर पूछता है कि कोई भी चीज़ ऐसे आपका अगर मान लीजिए बेल होती है या कोई भी क्वेश्चन आपको अगर चेंज करके देगा एग्जाम में, तो आप क्या करेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले इस क्वेश्चन में एलसीएम फाइंड करेंगे। एलसीएम फाइंड करने के बाद आप इस क्वेश्चन का क्या करेंगे, उसको अगर सेकेंड में पूछ रहा है तो सेकेंड या टाइमिंग जैसा पूछ रहा है उसी के अकॉर्डिंग उसको आवर या मिनट में कन्वर्ट करके फिर उस टाइमिंग के साथ ऐड कर देंगे। और अगर आपको सिर्फ टाइमिंग पूछ रहा है, मतलब सिर्फ आपको ड्यूरेशन पूछ रहा है, तो आप बताएंगे कि इतने सेकंड या इतने मिनट का था, इतने ड्यूरेशन पे वो फिर से साथ में बीप करेंगे। तो इस तरह से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। तो आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, और वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching.